ओम शान्ती, 14 जून 2020, अव्यक्त बापदादा के महावाक्य, ओरिजनल डेट 22 जैनिवरी 1986, बापदादा की आशा संपून और संपन्न बनो आज विशेश दूर देश वासी, दूर देश निवासी बच्चों से मिलने के लिए आई हैं, इतने दूर से मिलने के लिए आई हैं, इतने दूर से किस लगन से आते हैं? बाप दादा बच्चों की लगन को जानते हैं, एक तरफ दिल के मिलन की लगन हैं, दूसरे तरफ बाप से मिलने के लिए धैरिय भी धरा हैं, इसलिए धैरिय का फल विशेश रूप में देने के लिए आई हैं, विशेश मिलने के लिए आई हैं, सभी डबल विदेशी बच्चों के सनेहे के संकल्प, दिल में मिलन के उमंग, हर समय बाप दादा देखते और सुनते रहते हैं, दोर बैठे भी सनेहे के कारण समीब हैं, बाप दादा हर समय देखते हैं, कि कैसे रात रात जागरण कर बच्चे द्रिस्टी और वाइब्रेशन से सनेहे और शक्ती कैच करते हैं, आज, विशेश मुरली चलाने नहीं आए हैं, मुरलियां तो बहुत सुनी, अब तो बाप दादा को, यह वर्ष विशेश प्रत्यक्ष स्वरूप, बाप दादा के सनेहे का प्रमान स्वरूप, संपुर्ण और संपन बनाने के समीपता का स्वरूप, स्रेश्ट संकल्प, स्रेश्ट बोल, स्रेश्ट कर्म, स्रेश्ट संबंद और संपर्क ऐसा स्रेश्ट स्वरूप देखना चाहते हैं, जो सुना, सुनना और स्वरूप बनना यह समानता देखना चाहती है प्रैक्टिकल परिवर्तन का स्रेष्ट समारोहो देखने चाहती है इस वर्ष में सिल्वर गोल्डन जुबली तो मनाई और मनाईंगे लेकिन बाप दादा सच्चे बेदाग अमूल्य हीरों का हार बनाने चाहती है ऐसा एक-एक हीरा अमूल्य चमकता हुआ हो जो उसके लाइट माइट की चमक हद तक नहीं लेकिन बेहद तक जाए बाप दादा ने बच्चों के हद के संकल्प, हद के बोल, हद की सेवाई, हद के संबंद बहुत समय देखे लेकिन अभी बेहद का बाप है, बेहद के सेवा की अवश्यक्ता है उसके आगे यह दीपकों की रोश्नी क्या लगेगी? अभी लाइट हाउस, माइट हाउस बनना है बेहद के तरफ द्रिस्टी रखो बेहद की द्रिस्टी बने, तब स्रिस्टी परिवर्तन हो स्रिस्टी परिवर्तन का इतना बणा कारिय थोड़े समय में संपन करना है तो गती और विधी भी बेहद की फास्ट चाहिए। अभी यह बेहद का एक आवाज देश विदेश में गुझे। तब संपूनता और समाप्ती समीप अनुभव होगी। समझा। बाप दादा के सुक्षम इशारों को समझने वाले विशाल बुधी बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। देश विदेश के सभी बच्चों प्रती बाप दादा ने संदेश के रूप में याद प्यार दी। चारों ओर के सनेही सहयोगी और शक्ती शाली बच्चों के भिन भिन लहरों के पत्र देख बाप दादा सनेहे के सागर में समा गई हैं। सभी की भिन भिन लहरे अपने अपने उमंग उद्साहा के अनुसार स्रेस्ट हैं। और बाप दादा उन लहरों को देख हरशित होते हैं। उमंग भी बहुत अच्छे हैं, प्लैन भी बड़े अच्छे हैं। अभी प्रैक्टिकल की माक्स बाप दादा से लेनी हैं, और भविश्य खाता जमा करना हैं। इस समय बाप दादा प्रैक्टिकल कोर्स की माक्स हर बच्चे की नोट कर रही हैं। और यह वर्ष विशेश प्रैक्टिकल कोर्स और प्रैक्टिकल फोर्स की एक्स्ट्रा माक्स लेनी का है। इसलिए जो इशारे समय प्रती समय मिले हैं, उन इशारों को हर एक स्वयम प्रती समझ प्रैक्टिकल में लाए तो नमबर वन ले सकते हैं। विदेश के वा देश के बच्चे जिनों को दूर बैठे भी समीप के सनेहे का सदा अनुभव होता है और सदा उमंग रहता है। कुछ करके दिखाएं, यह करें, ऐसा करें, यह उमंग है, तो अभी बेहद की सेवा का सबूत बन उमंग को प्रैक्टिकल में लाने का विशेश चांस है। इसलिए उडती कला की रेस करो। याद में, सेवा में, दिव्य गुण मोरत बनने में और साथ साथ ज्यान स्वरूप बन ज्यान चर्चा करने में, चार ही सबजेक्ट में, उडती कला की रेस में, नंबर विशेश लेने का यह वर्ष का चांस है। यह विशेश चांस ले लो, नया अनुभव कर लो, नवीनता पसंद करते हो ना, तो यह नवीनता करके नंबर ले सकते हो। अभी इस वर्ष में एक्स्ट्रा रेस की एक्स्ट्रा माक्स हैं। समय एक्स्ट्रा मिला है। पुर्शार्थ अनुसार प्रालब्ध तो सदा ही है, लेकिन यह वर्ष विशेश एक्स्ट्रा माक्स का है। इसलिए खूब उड़ती कला के अनुभवी बन, आगे बढ़ते औरों को भी आगे बढ़ाओ। बाप सभी बच्चों के गले में बाहों की माला डाल देती है। दिल बड़ी करेंगे, तो साकार में पहुचना भी सहज हो जाएगा। जहां दिल है, वहां धन आही जाता है। दिल धन को कहा न कहा से लाता है। इसलिए दिल है और धन नहीं है, यह बाप दादा नहीं मानते हैं। दिल वाले को किसी न किसी प्रकार से टचिंग होती है, और पहुच जाते हैं। महनत का पैसा हो, महनत का धन पदम गुणा लाब देता है, याद करते करते कमाते हैं ना, तो याद के खाते में जमा हो जाता है, और पहुच भी जाते हैं। अच्छा, सभी अपने अपने नाम और विशेष्टा से बाहों की माला, सहित, याद, प्यार, सुईकार करना। सिल्वर जुबली में आई हुई टीचर्स बहनों के प्रती अव्यक्त महवाक्य है। का प्लैन तो बनाते ही हो, लेकिन स्वा परिवर्तन और बेहद का परिवर्तन उसके लिए क्या प्लैन बनाया है। यह तो अपने अपने स्थान का प्लैन बनाते हो, यह करेंगे, लेकिन आदी निमित हो, तो बेहद के प्लैन वाले हो। ऐसे बुद्धी में इमर्ज होता है कि हमें इतने सारे विश्व का कल्यान करना है। यह इमर्ज होता है यह समझते हो कि यह तो जिन का काम है वही जाने। कभी बेहद का ख्याल आता है यह अपने ही स्थानों का ख्याल रहता है। नाम ही है विश्व कल्यान कारी। फलाने स्थान के कल्यान कारी तो नहीं कहते। लेकिन बेहद सेवा का क्या संकल्ब चलता है। बेहद के मालिक बनने है ना, स्टेट के मालिक तो नहीं बनना है। सेवादारी निमित आत्माओं में जब यह लहर पैदा हो, तब वह लहर औरों में भी पैदा होगी। अगर आप लोगों में यह लहर नहीं होगी, तो दूसरों में आ नहीं सकती, तो सदा बेहद के अधिकारी समझ, बेहद का प्लैन बनाओ, पहली मुख्य बात है, किसी भी प्रकार के हद के बंधन में बंधे हुए तो नहीं है ना, बंधन मुक्त ही बेहद की सेवा में सफल होंगे, यहां ही यह प्रत्यक्ष होता जा रहा है और होता रहेगा, तो इस वर्ष में क्या विशेष्टा दिखाएंगे, द्रड संकल्प तो हर वर्ष करते हो, जब भी कोई ऐसा चांस बनता है, उसमें भी द्रड संकल्प तो करते भी हो, कराते भी हो, तो द्रड संकल्प लेना भी कौमन हो गया है, कहने में द्रड संकल्प आता है, लेकिन होता है संकल्प, अगर द्रड होता, तो दुमारा नहीं लेना पड़ता, द्रड संकल्प का यह शब्द कौमन हो गया है अभी कोई भी काम करते हैं तो कहते ऐसे ही हैं कि हाँ द्रड संकल्प करते हैं लेकिन ऐसा कोई नया साधन निकालो जिससे सोचना और करना समान हो प्लैन और प्रैक्टिकल तोनों साथ हो प्लैन तो बहुत हैं लेकिन प्रैक्टिकल में समस्याईं भी आती हैं महनत भी लगती हैं सामना करना भी पढ़ता हैं यह तो होगा और होता ही रहेगा लेकिन जब लक्ष है तो प्रैक्टिकल में सदा आगे बढ़ते रहेंगे अभी ऐसा प्लैन बनाओ जो कुछ नवीनता दिखाई दे नहीं तो हर वर्ष इकठे होते हो, कहते हो वैसे का वैसा ही है एक दो को वैसा ही देखते, मन पसंद नहीं होता, जितना चाहते हैं उतना नहीं होता वह कैसे हो, इसके लिए जो ओटे सो अरजुन एक भी निमित बन जाता है तो औरों में भी उमंग उच्साह तो आता ही है, तो इतने सभी इकठे हुए हो, ऐसा कोई प्लैन प्रैक्टिकल का बनाओ थियोरी के भी पेपर्स होते हैं, प्रैक्टिकल के भी होते हैं यह तो है कि जो आदी से निमित बने हैं, उन्हों का भाग्य तो स्रेष्ट है ही, अभी नया क्या करेंगे? इसके लिए विशेश अटेंशन, हर कर्म करने के पहले यह लक्षे रखो कि मुझे स्वयम को संपन बनाए, सैंपल बनाना है. होता क्या है? कि संगठन का फाइदा भी होता है, तो नुकसान भी होता है, संगठन में एक दो को देख, अलबेलापन भी आता है, और संगठन में एक दो को देख करके उमंग उच्सहा भी आता है, दोनों होता है, तो संगठन को अलबेलापन से नहीं देखना है, अभी यह एक रिती हो गई है यह भी करते हैं ये भी करते हैं हमने भी किया तो क्या हुआ ऐसे चलता ही है तो यह संगठन में अलबेलेपन का नुकसान होता है संगठन से स्रेष्ट बनने का सहयोग लेना वह अलग चीज है अगर यह लक्षे रहे कि मुझे करना है मुझे करके औरों को कराना है फिर उमंग उच्साहा रहेगा करने का भी और कराने का भी और बार बार इस लक्षे को इमर्ज करी अगर सिर्फ लक्षे रखा तो भी वह मर्ज हो जाता है इसलिए प्रैक्टिकल नहीं होता तो लक्षे को समय प्रती समय इमर्ज करो लक्षे और लक्षन भी बार बार मिलाते चलो फिर शक्ती शाली हो जाएंगे नहीं तो साधारन हो जाता है अभी इस वर्ष हर एक यही समझे कि हमें सिंपल और सेंपल बनना है यह सेवा की प्रवरती व्रद्धी को तो पाती रहती है लेकिन यह प्रवरती उन्नती में विघन रूप नहीं बननी चाहिए अगर उन्नती में विघन रूप बनती है तो उसे सेवा नहीं कहिंगे अच्छा है तो बहुत बड़ा जुंड जब एक इतना छोटा सा एटम बॉम्ब भी कमाल कर दिखाता है तो यह इतने आत्मिक बॉम्ब्स क्या नहीं कर सकते हैं स्टेज पर तो आने वाले आप लोग हो ना गोल्डन जुबली वाले तो हो गए बैकबॉन लेकिन प्रैक्टिकल में स्टेज पर तो आने वाले आप हो अभी ऐसा कुछ करके दिखाओ जैसे गोल्डन जुबली के निमित आत्माओं का स्नेहे का संगठन दिखाई देता है और उस स्नेहे के संगठन ने पृत्यक्ष फल दिखाया सेवा की व्रधी सेवा में सफलता ऐसे ही ऐसा संगठन बनाओ जो किले के रूप में हो जैसे गोल्डन जुबली वाली निमित देदियां दादियां जो भी है उन्होंने जब इसनेहे और संगठन की शक्ती का पृत्यक्ष फल दिखाया तो आप भी पृत्यक्ष फल दिखाओ तो एक दोके समी पाने के लिए समान बनना पड़ेगा संसकार भिन भिन तो हैं भी और रहेंगे भी अभी जगदंबा को देखो और भ्रम्मा को देखो संसकार भिन भिन ही रही अभी जो भी निमित दीदी दादिया हैं संसकार एक जैसे तो नहीं है लेकिन संसकार मिलाना यह है इस नहीं का सबूत यह नहीं सोचो कि संसकार मिलें तो संगठन हो यह नहीं संसकार मिलाने से संगठन मजबूत बन ही जाता है अच्छा, यह भी हो ही जाएगा, सेवा एक है, लेकिन निमित बनना, निमित भाव में चलना, यही विशेष्टा है यही तो हद निकलनी है ना, इसके लिए सोचा ना, तो सब को चेंज करें, एक सेंटर वाले दूसरे सेंटरों में जाने चाहिए, सभी तयार हो, ओर्डर निकलेगा आपका तो हैंडस अप है ना, बदलने में फाइदा भी है, इस वर्ष यह नई बात करेंगा, नश्टो मोहा तो होना ही पड़ेगा जब त्यागी तपस्वी बन गए, तो यह क्या है, त्याग ही भाग्य है, तो भाग्य के आगे यह क्या त्याग है, ओफर करने वालों को ओफरीन मिल जाती है तो सभी बहादुर हो, बदली माना बदली, जिन्होंने एवर रेडी का पाठ आदी से पढ़ा हुआ है, उनमें यह भी अंदर ही अंदर बल भरा हुआ होता है कोई भी आग्या पालन करने का बल स्वत है ही मिलता है, तो सदा आग्या कारी बनने का बल मिला हुआ है अच्छा, सदा स्रेष्ट भाग्य है और भाग्य के कारण सहयोग प्राप्त होता ही रहेगा समझा, सेवा वर्तमान और भविश्य दोनों को ही स्रेष्ट बनाती है, सेवा का बल कम नहीं है याद और सेवा दोनों का बैलेंस चाहिए, तो सेवा उन्नती का अनुभव कराईगी याद में सेवा करना नैचुरल हो, ब्रामन जीवन की नेचर क्या है? याद में रहना ब्रामन जनम लेना, अर्थार्त याद का बंधन बांधना, जैसे वह ब्रामन जीवन में कोई ना कोई निशानी रखते हैं, तो इस ब्रामन जीवन की निशानी है याद याद में रहना नैचुरल हो, इसलिए याद अलग की, सेवा अलग की नहीं, दोनों इकठे हों, इतना टाइम कहां है, जो याद अलग करो, सेवा अलग करो इसलिए याद और सेवा सदा साथ है ही, इसी में ही अनुभवी भी बनते हैं, सफलता भी प्राप्त करते हैं अच्छा, वर्दान, कर्मों की गती को जान, गती सदगती का फैसला करने वाले, मांस्टर दुख हरता, सुख करता भव अभी तक, अपने जीवन की कहानी, देखने और सुनाने में बिजी नहीं रहो, बलकि हरेक के कर्म की गती को जान, गती सदगती देने के फैसले करो मांस्टर दुख हरता, सुख करता का पार्ट बजाओ, अपनी रचना के दुख अशान्ती की समस्या को समाप्त करो उन्हें माहादान और वर्दान दो, खोद फैसलेटीज सुविधाएं ना लो, अब तो दाता बन कर दो यदि सैल्वेशन के आधार पर स्वयम की उन्नती वा सेवा में अल्प काल के लिए सफलता प्राप्त हो भी जाए, तो भी आज महान होंगे, कल महानता की प्यासी आत्मा बन जाएंगे अनुभूती ना होना युद्ध की स्टेज है, योगी बनो योद्धे नहीं, ओम शान्ती